Kon hai jisne dubara mujhe nahi dekha? Who is he?
Guys, अगर आप इंस्टाग्राम में नए नए ट्रेंडिंग reels को डालना पसंद करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप reels की एडिटिंग बताने वाली हूँ, जिससे आप आसानी से reels को एडिट कर पाएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उस वीडियो को देख पाएँ। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे channel technology smart support में। Without further delay let's get started. इस reels की एडिटिंग हम कैपकट ऐप से करेंगे, तो आपके फ़ोन में कैपकट ऐप डाउनलोड होना चाहिए। अगर आपने अभी तक कैपकट ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो सबसे पहले आप इस वीडियो को देखकर कैपकट ऐप को डाउनलोड कर लें। इस वीडियो का लिंक आपको कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जब भी आप अपने वीडियो को कैपकट के ऐप से या फिर कैपकट के टेम्पलेट का यूज़ करके बना रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले आप वीपीएन को कनेक्ट कर लें। तो मैंने प्ले स्टोर से सिंगापुर वीपीएन दी वीपीएन मास्टर को डाउनलोड किया है। आप किसी भी वीपीएन का यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले वीपीएन को कनेक्ट कर लेते हैं। तो हम इस ऐप को ओपन कर लेते हैं और फिर सेलेक्ट सर्वर पर क्लिक करेंगे और फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर सिंगापुर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से हम सिंगापुर को चूज़ कर लेंगे और फिर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। तो अब ये मेरा वीपीएन कनेक्ट हो गया है। इस reels को एडिट करने के लिए हमें इस वीडियो की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप इस reels को मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लें। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर technology smart support सर्च भी कर सकते हैं। उसके बाद चैनल को ओपन करके ज्वाइन कर लें। अब आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर सर्च ऑप्शन मिलेगा, इसे ओपन कर लें और यहाँ पर Kon hai ye सर्च कर लेंगे। उसके बाद ये वीडियो आ जाएगा, तो हम यहाँ से इस वीडियो को डाउनलोड कर लेंगे। अब ये वीडियो डाउनलोड हो गया है और मेरे गैलरी में सेव हो गया है। अब हम कैपकट ऐप को ओपन कर लेते हैं और फिर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे। अब हम उस reels को चूज़ कर लेंगे जो अभी हमने टेलीग्राम से डाउनलोड किया है और फिर अपने दो फोटो को चूज़ कर लेंगे जिससे हमें वीडियो को एडिट करना है। और अब ऐड पर क्लिक करेंगे। अब हमें नीचे रेशियो का एक ऑप्शन मिल जा रहा है, रेशियो को चूज़ करेंगे और यहाँ पर नाइन रेशियो सिक्सटीन को चूज़ कर लेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक कर लेंगे। अब हमें लास्ट में इस ऐप का वाटरमार्क मिल जा रहा है, तो हम यहाँ से इसे डिलीट कर लेते हैं और फिर इस वीडियो को चूज़ करेंगे।
नीचे हमें एक्सट्रैक्ट ऑडियो का एक ऑप्शन मिल जा रहा है, इस पर क्लिक कर लेंगे तो हमारा ऑडियो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अब हम इसे इस तरह से जूम कर लेते हैं जिससे कि यहाँ पर फाइव एफ टेन एफ इस तरह से आने लगे। और फिर इस लाइन को हम ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो सेकेंड के पास ले आएंगे। आपको यहाँ पर टाइमिंग शो होगा। ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो के पास लाने के बाद ये जो डॉट है यहाँ पर हम इस लाइन को लाएंगे। उसके बाद इस वीडियो को चूज़ करेंगे और फिर हमें नीचे स्प्लिट का एक ऑप्शन मिल जा रहा है, तो यहाँ पर स्प्लिट पर क्लिक कर लेंगे और फिर इधर वाले पार्ट को हम डिलीट कर लेते हैं। अब ये जो फोटो है इसे चूज़ करेंगे और फिर इस तरह से इसे जूम करके इसे फिट कर लेंगे। इसी तरह से हम दूसरे फोटो को भी फिट कर लेते हैं। अब हम इस फोटो में टाइमिंग को सेट कर लेते हैं। तो इस लाइन को ज़ीरो पॉइंट वन थ्री सेकेंड के पास ले आएंगे और फिर इस पहले फ़ोटो को ज़ीरो पॉइंट वन थ्री सेकेंड तक हमें लगाना है और फिर दूसरे फ़ोटो पर आ जाते हैं और इसे म्यूज़िक के लास्ट तक लगा लेते हैं। तो ये जो फ़ोटो का एक्स्ट्रा पार्ट है इसे हम स्प्लिट कर लेंगे और फिर डिलीट कर लेंगे। उसके बाद हम पहले फ़ोटो की स्टार्टिंग पे आ जाते हैं और अब इफ़ेक्ट को चूज़ करेंगे, फिर वीडियो इफ़ेक्ट पर आ जाएंगे और यहाँ पर जो ये नाइट क्लब वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ हमें ब्लैक फ्लैश का एक ऑप्शन मिल जा रहा है, इसे चूज़ कर लेंगे और अब राइट के आइकन पर क्लिक कर लेंगे और इसे पहले फ़ोटो से लास्ट फ़ोटो तक ऐड कर लेना है। तो हम इसे इस तरह से बढ़ा के इसे पूरे फ़ोटो में लगा लेते हैं। उसके बाद इस पहले फ़ोटो को चूज़ करेंगे और फिर स्टाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मोशन वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं और यहाँ पर हमें जो कैमरा शेक वाला ऑप्शन मिल जा रहा है इसे चूज़ कर लेंगे। तो अभी जनरेट हो रहा है। जब तक ये जनरेट हो रहा है तब तक आप मुझे कमेंट कर दीजिए कि आपको अगला reels editing tutorial कौन सा चाहिए। तो अब ये जनरेट हो गया है। अब हम इधर स्क्रॉल करेंगे तो दूसरे फोटो पर आ जाएंगे। दूसरे फोटो में आने के बाद ये जो कैमरा बाउंस वाला स्टाइल है इसे चूज़ कर लेंगे।
उसके बाद राइट के आइकन पर क्लिक कर लेंगे। तो ये दोनों स्टाइल इसमें ऐड हो गया है। अब इन दोनों फ़ोटो के बीच जो ये आइकन है इस पर क्लिक कर लेते हैं और फिर ब्लर वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं और यहाँ से हम बबल ब्लर वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। उसके बाद राइट के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं। तो अब हमारा वीडियो रेडी हो गया है। अब हम इसे एक बार प्ले करके चेक कर लेते हैं। जब आप इंस्टाग्राम पर इस reels को अपलोड करिएगा तो मुझे टैग करना ना भूलिएगा। मेरे अकाउंट का यूज़र नेम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। उसके बाद अब हम इसे एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे और इसे हंड्रेड परसेंट हो जाने देते हैं। अब हम देख लेते हैं कि हमारा वीडियो कैसा बना है।
Kon hai ye? मुझे नहीं देखा। Who is he?
इसी तरह से आप इस तरह के reels को बहुत ही आसानी से एडिट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम के ट्रेंडिंग reels से रिलेटेड मैंने और भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस प्लेलिस्ट को देखकर और भी ट्रेंडिंग reels को एडिट कर सकते हैं। और आगे भी इसी तरह से हेल्पफुल वीडियोस लाने वाली हूँ। तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे कि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप उस वीडियो को देख पाएँ। मैं इंस्टाग्राम पर भी ट्रेंडिंग reels से रिलेटेड वीडियोस को अपलोड करती रहती हूँ, तो आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर लें, जिससे आपको नए नए ट्रेंडिंग reels के अपडेट्स मिलते रहें।